Kalindi Badola heart to art में आपका स्वागत है। अब मैं और आप हमेशा यहाँ इकट्ठा होते हैं मेरी ऑडियो स्टोरी सीरीज़ के लिए, जिसमें हम हिंदुस्तानी साहित्य के एक से एक चुनिंदा नगीने को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। अब ये सारी कहानियाँ मैं पढ़ते पढ़ते बड़ी हुई क्योंकि मेरे पिता विश्वमोहन बडोला की अपनी निजी लाइब्रेरी का हिस्सा रही और अब मेरी अनमोल धरोहर है। अब आज आपको मेरी आवाज़ ज़रूर थोड़ी अलग, थोड़ी अलहदा लग सकती है क्योंकि पिछले कुछ दिनों से तो बिल्कुल गायब थी, अब थोड़ी थोड़ी वापस आ रही है। गले नादान तुझे हुआ क्या है, आखिर इस मर्ज़ की दवा क्या है? <laughs> ये तो मैं काफ़ी दिनों से पूछ रही हूँ। लेकिन चलिए जब तक चल रहा है हाल ऐसा, तब तक यही सोच लिया जाए कि आवाज़ मेरी थोड़ी हस्की हो रही है। खैर, आज की जो कहानी है वो मैंने AmritaPritam जी की लिखी कहानी चुनी है, जिनको 1982 में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बहुत सारे उपन्यास, कहानियाँ और कविताएँ लिखी हैं AmritaPritam जी ने, जिसमें से एक कहानी जो मुझे बहुत पसंद है वो है EkRumaalEkAngoothiEkChhalni। अब जहाँ तक इस कहानी का सवाल है, इसकी बंती का सवाल है, न जाने अपने आसपास आपने कितनी बंतियों को देखा होगा। मैंने तो देखा है बहुत सारे ऐसे घरों में ऐसी बंतियां हैं जिनकी अपनी कोई चाहत, कोई भी तमन्नाएं जो है उनको पूछा नहीं जाता, तवज्जो नहीं दी जाती, उनको नज़रअंदाज किया जाता है। कहाँ उनकी पढ़ाई लिखाई होगी, कैसी वो ज़िंदगी जिएंगी, किससे उनकी शादी कर दी जाएगी, इसमें उनकी अपनी कोई पूछ नहीं होती। वही बंती का हाल था और जिस घर में शादी करके गई वहाँ पर उसकी सास के क्या हाल थे वो आपको पता चलेगा इस कहानी EkRumaalEkAngoothiEkChhalni में। कच्ची पहली से लेकर आठवीं तक बंती हमारे साथ पढ़ती रही थी। अभी वो पांचवी में पहुंची ही थी, उसके पिता उसे स्कूल से छुड़ाने के लिए आ गए। हमारे स्कूल की बड़ी उस्तादनी ने बंती की फीस माफ कर दी और यूं उसे स्कूल न छोड़ने दिया। सातवीं और आठवीं कक्षा की लड़कियां देखने में एक साथ एक कमरे में बैठती थी, पर आधी छुट्टी के समय आठवीं की लड़कियां हम सातवीं की लड़कियों को अपने पास भटकने भी नहीं देती थी। हमेशा अलग होकर बातें करती रहती। हम सातवीं की लड़कियां जब उनके निकट जाती तो हमें दूर हटा देती। हमें आठवीं की लड़कियों पर बड़ा गुस्सा आता था और हम सोचती थी कि जब हम आठवीं में होंगी ना तो सातवीं की लड़कियों के साथ कभी इस तरीके से नहीं करेंगे। और फिर हम आठवीं कक्षा में चढ़े। गर्मियों की छुट्टियों के बाद जब स्कूल खुले, हमसे भी वही बातें हो गई जो हमने सोचा था कि हम कभी नहीं करेंगी। ये तेरहवां चौदहवां वर्ष पता नहीं कैसा होता है। ये शायद एक दहलीज होती है बचपन और जवानी के बीच में। इस वर्ष लड़कियों का एक पांव दहलीज के इधर और एक पांव दहलीज के उधर होता है। इन गर्मियों की छुट्टियों में बंती को एक पड़ोसी लड़का सवाल समझाता रहा था। हर रोज छुट्टी के समय बंती हमें छुप छुप कर उसकी बातें सुनाया करती थी। अब हम आठवीं की लड़कियां आधी छुट्टी के समय सातवीं की लड़कियों को पास भटकने भी नहीं देती थी।
जिस दिन बंती हमें उस लड़के की बात ना सुनाती, हमें ऐसा लगता जैसे उस दिन स्कूल में आधी छुट्टी हुई ही नहीं। मेरी तो हंस बोल लेने की प्रीत है और मुझे क्या लेना उससे? और उसने क्या लेना है मुझसे? कभी कभी बंती हमें इस तरह कहकर टालने लग गई थी। बंती लाख टालती, पर उसके चेहरे से हमें प्रतीत होने लगा था कि वो हंस बोल लेने की प्रीत अब बंती के कंठ में से होकर उसके दिल में उतरने लगी थी। तभी तो अक्सर उसकी ज़ुबान खुश्क हो जाती थी और वो ज़्यादा बातें नहीं कर पाती थी। एक दिन उस पगली ने अपने हाथ में पेंसिल पकड़ी और गणित की कॉपी में कोई बीस जगह उसका नाम लिख दिया, राजू राजू राजू। हमारी उस्तादनी ने उसकी कॉपी देख ली। कक्षा में तो उसे कुछ न कहा, पर जब आधी छुट्टी हुई तो उसे अपने कमरे में बुलाया और कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। बंती की मानो शामत आई हुई थी, पर हम तो बंती की सहेलियाँ थी, हम सबके चेहरे उतरे हुए थे। काफ़ी समय के बाद जब बंती बाहर आई तो रो रो कर उसकी आँखें लाल हो चुकी थी। कॉपी पर जहाँ जहाँ राजू का नाम लिखा था, उस्तादनी ने रबर से उसे मिटा दिया था। आठवीं कक्षा जब एक नाव की तरह वार्षिक परीक्षा के किनारे लग गई तो सभी लड़कियाँ यात्रियों की तरह एक दूसरे से अलग हो गई। हमारा ये स्कूल तो आठवीं कक्षा तक ही था। बहुत सी लड़कियाँ अलग अलग स्कूलों में दाखिल हो गई। बंती सिलाई के स्कूल में चली गई। दो साल बाद मुझे बंती की विवाह का कार्ड मिला और लड़कियों को भी गया होगा। मैंने जल्दी से कार्ड पर लड़के का नाम पढ़ा। लिखा हुआ था करमचंद। कार्ड पर राजू के बजाय यद्यपि करमचंद लिखा हुआ था तो भी वो विवाह का कार्ड था और हर एक विवाह को बधाई का हक होता है। मैं भी बंती के विवाह पर गई उसे बधाई देने के लिए। बंती के हाथों में मेहंदी, बंती के बाहों में कलीरे। मैंने बंती को बधाई दी। मैं बंती से उस हंस बोल लेने की प्रीत के बारे में कोई बात नहीं करना चाहती थी, पर कुछ देर बाद वही मुझे एक तरफ़ ले गई और बोली, मेरी एक चीज़ संभाल कर रख लोगी? क्या? एक रुमाल। मुझे पूछने की ज़रूरत नहीं थी कि रुमाल किसका था। रुमाल राजू का ही हो सकता था। इसमें ऐसी कौन सी बात है? रुमाल तुम अपनी और चीज़ों के साथ कहीं रख लो ना। पर उसके कोने में उसका नाम लिखा हुआ है। अब किसी को क्या पता किसका नाम है? अब सिर्फ़ राज लिखा होता, कोई देखता पूछता तो मैं कह देती मेरी सहेली का नाम है, पर राजू लिखा हुआ है। राजू तो लड़कियों का नाम नहीं होता ना। किस चीज़ से लिखा हुआ है? उसने एक दिन पेंसिल से लिख दिया था। मैंने सुई से लेकर धागे से कढ़ाई कर दी। तो धागा उधेड़ डालो।
उधेड़ डालूं? ये तो ख्याल ही मुझे नहीं आया। बंती ने एक लंबी सांस भरी, कहने लगी, तुम्हें याद है, एक दिन हमारी उस्तादनी ने रबड़ लेकर मेरी कॉपी में से उसका नाम ही मिटा डाला था। आज मैं उसी तरह उसका नाम उधेड़ देती हूँ। मेरा मन भर आया। बंती ने मेरे सामने ट्रंक में से सुर्ख रेशमी रुमाल निकाला और सुई लेकर उस पर कढ़ा राजू का नाम उधेड़ने में लग गई। बंती ने ही तो उसका नाम काढ़ा था। बंती ही की कॉपी पर उसकी उस्तादनी ने राजू का नाम मिटा डाला था। विवाह के कार्ड पर समाज ने राजू का नाम तो लिखने ना दिया और आज वही बंती मेहंदी लगे हाथों से रुमाल पर से उसका नाम भी उधेड़ रही है। चलो छोड़ो अब इन बातों को। तुम खुद तो कहा करती थी, ये हंस बोल लेने की प्रीत है। सोचा तो यही था, ये हंस बोल लेने का प्यार मेरी हड्डियों में कब समा गया पता ही नहीं चला। लहू में रच गया है। बंती की आँखें भर आई। सुना है तुम्हारे ससुराल वाले बड़े अमीर हैं? अच्छे कर्म वाली हो तुम, उसका नाम भी कर्मचंद। कितनी देर बाद मैंने बात को मोड़ा। नामों से भी कर्म बनते हैं? बंती ने सिर्फ़ इतना ही कहा। कभी चिट्ठी लिखा करोगी या शहानी बनकर हम सबको भूल जाओगी? कहीं भूलना अपने बस में होता है। बंती ने एक लंबी आह भरी। इस समय भी शायद उसके मन में सहेलियों का ख्याल नहीं था, सिर्फ़ राजू का ख्याल था। राजू को तुम चाहे भूलो ना भूलो, पर चिट्ठी तो तुम उसे लिख नहीं सकोगी। हमें कभी कभी लिख दिया करना, चाहे चिट्ठी में राजू की ही बातें लिखना। अच्छा कभी कभी मन की भड़ास निकाल लिया करूँगी, पर एक बात है। क्या? तुम मुझे उसकी बात कभी ना लिखना। पता नहीं वो लोग कैसे हैं, बिल्कुल गाँव में रहते हैं। सुना है चिट्ठी भी वहाँ हफ़्ते में दो बार जाती है। पते पर जिला, तहसील, डाकखाना, गाँव और न जाने क्या क्या लिखना पड़ता है। शायद वो लोग मेरी चिट्ठी को पढ़कर ही मुझे दिया करेंगे। बंती को ससुराल गए आज पंद्रह वर्ष हो गए। पहले चार पाँच वर्षों में उसने मुझे कुछ पत्र लिखे। ज़्यादा नहीं, जितने भी लिखे उसमें उसके मन की भड़ास थी। मैं बंती को हमेशा जवाब देती रहती, पर उसके कहने के मुताबिक सिर्फ़ रस्मी किस्म के ही जवाब उसके पास पहुँचते रहे। कभी उसके मन की बातों का जवाब नहीं लिखा। फिर दस वर्ष बंती को पता नहीं क्या हुआ, उसने मुझे कोई पत्र न लिखा। मैंने समझा अब वो अपने परिवार में खो गई होगी। मैंने भी उसे कोई पत्र न लिखा। सोचा कहीं मेरा पत्र उसकी कोई सोई हुई पीड़ा को जगा न दे।
पर आज बंती का अचानक पत्र आया है। पता नहीं ये कैसा पत्र है। इसमें सिर्फ़ उसके मन की आवाज़ नहीं, इसमें जैसे हर स्त्री के मन की आवाज़ हो। मेरा मन भरा हुआ है। उसने मुझे जवाब देने से रोका है, नहीं तो आज मैं उसे बहुत लंबा पत्र लिखती और मेरा मन भी हल्का हो जाता। आज मैंने उसके सारे पुराने पत्र निकाले हैं। बीच के दो तीन पत्र नहीं मिल रहे और आज का पत्र भी सामने रखा हुआ है। एक बार सारे पत्रों को पढ़ रही हूँ, एक स्त्री के मन की आवाज़। कैसा गाँव है, जो आज का काम वही कल का काम। ये पता नहीं लगता कि आज कौन सा दिन है। सिर्फ़ जब गाँव में डाकिया आता है तो पता लगता है कि आज मंगलवार है या शनिवार। यहाँ पूरे हफ़्ते में दो बार डाकिया आता है, जैसे शहरों में तेल तांबा मांगने वाले आते हैं ना हफ़्ते में दो बार। जब डाकिया आता है, मुझे ऐसा लगता है मानो वो कह रहा है, मंगलवार टले भार तेल तांबे का दान या शनिवार टले भार तेल तांबे का दान। पर वो लोग पता नहीं कैसा तेल तांबा दान करते हैं, जिन्हें उनके मित्रों के, प्यारों के पत्र आते हैं। मैं किसके पत्र के लिए डाके का रास्ता देखूँ? अच्छा तुम ही मुझे दो शब्द लिख देना, कोई बात ना निकला पत्र में, बस इतना ही कि तुम्हें मेरा पत्र मिल गया। मैं इसी बात के लिए डाकिए का रास्ता देखूँगी। तुम्हारी बंती। तुमने बारात में मेरा ससुर देखा था, खिजाब रंगी दाढ़ी वाला? अगर तुम मेरी सास को देखो तो सच कहती हूँ, हैरान रह जाओगी। सास तो क्या, अभी वो पुत्रवधु भी नहीं लगती, बिल्कुल कुंवारी लगती है। उम्र में वो मुझसे तीन चार वर्ष ही बड़ी होगी, पर शारीरिक तौर पर बहुत कोमल है, पतली सी लचकती हुई हिरनी जैसी। चाहे वो मेरी सौतेली सास है, पर है तो सास ही ना। अगर वो मेरी सास ना होती तो सच कहती हूँ उसे अपनी सहेली बना लेती। आज मंगलवार था, डाकिए को आना था, मुझे ख्याल आया शायद तुम्हारा पत्र आए। मैं दरवाजे में खड़ी होकर डाकिए का रास्ता देखने लगी। मेरी सास भी मेरे पास आकर खड़ी हो गई। डाकिया आया, उसने मुझे एक पत्र दिया। मैंने सास के चेहरे की ओर देखा। उसका चेहरा बहुत ही उदास था। ऐसा लगता था जैसे आज ज़रूर ही किसी का पत्र उसके लिए आना था, पर आया नहीं। भाभी, कोई चिट्ठी आनी थी तुम्हारी? मैंने उसे इतनी उदास देखकर पूछा। मुझे किसकी चिट्ठी आएगी? पहले तो उसने ये कहा और फिर कहने लगी, आनी तो थी एक चिट्ठी, पर आई नहीं। किसकी चिट्ठी? मैंने फिर पूछा। ईश्वर की चिट्ठी। और मुझे किसकी चिट्ठी आएगी? लगता था वो अभी रो पड़ेगी, पर वो रोई नहीं। या ऐसा रोना रोई जो किसी को दिखाई नहीं देता? देखा, हम स्त्रियाँ कैसा रोना रो सकती हैं। कभी कभी मेरा दिल करता है मैं भी ज़ोर से रोऊं और वो भी ज़ोर ज़ोर से रो सके। तुम्हारी बंती।
सच मानो जब से यहाँ आई हूँ, मुझे ये घर कभी अपना नहीं लगा। बिल्कुल मेहमान सी लगती हूँ इस घर में। अब इस घर ने मुझे बाँध लिया है। एक छोटा सा राजू आ गया है मुझे बांधने वाला। घर के सभी लोग उसे दीपक कहकर बुलाते हैं। शाम के समय काफ़ी ठंडक उतर आती है। मैं ये लाल रेशमी रुमाल उसके सिर पर बाँध देती हूँ। लाल रुमाल में वो और भी सुंदर लगता है। मैं उसे गोद में लेकर देर तक उसका मुँह देखती रहती हूँ। तुम्हारी बंती। मेरा राजू तीन वर्ष का हो गया है। तुम्हें अपने मन की बात बताऊँ? कभी कभी मैं राजू के मुख की ओर देखती हूँ तो देखते देखते उसका मुँह बड़ा हो जाता है। उसका कद भी बड़ा हो जाता है। जैसे मेरा राजू पच्चीस वर्ष का हो गया और मैं अभी बीस वर्ष की हूँ। देखा, मैं कितनी पागल हूँ। बड़ा शरारती है मेरा राजू। अभी पास खेल रहा था, अभी रसोई में जा पहुँचा है। गर्म चूल्हे में पानी का गिलास उड़ेल दिया, सारा चूल्हा फट गया। मेरी सास बेचारी को दिन भर लगकर बनाना पड़ेगा। हाँ एक बात तुम्हें बताऊँ? मेरी सास चूल्हा क्या बनाती है? जैसे कोई बुत तराशती हो। तुमने कहीं ऐसा बांका चूल्हा देखा नहीं होगा। उसे चूल्हा बनाने का बहुत चाव है। थोड़े थोड़े दिनों के बाद चूल्हा तोड़कर फिर से बनाने लगती है। जिस दिन वो अंदर का चूल्हा बनाती है, उस दिन मैं बाहर के चूल्हे पर रोटी बनाती हूँ। वैसे जहाँ तक बन पड़ता है वो खाना बनाने का काम सारा कुछ स्वयं ही करती है। जब वो पंद्रह बीस दिन बाद रसोई का चूल्हा तोड़कर नया बनाने लगती है, उस दिन खाना पकाने के काम को हाथ नहीं लगाती। चूल्हा बनाने का तो उसे कोई खब्त है। आए दिन मिट्टी में पानी डालकर बैठ जाती है, रसोई का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेती है, मिट्टी गूंदती है और साथ में गाती है। वैसे मैंने उसे कभी गाना गाते नहीं सुना। गाना तो एक तरफ़, उसे कभी मन भरकर बातें करते भी नहीं सुना। पर चूल्हा बनाते समय वो ऐसे गाती है, जैसे कोई चरखा काते और लंबा गीत शुरू कर दे। ईश्वर ही जाने उसके मन पर क्या गुजरती है। माता पिता ने भी तो उसकी जवानी के साथ धोखा कर दिया। हीरे जैसी लड़की को तराजू में रखकर चांदी के रुपयों के एवज में कंकड़ के पल्ले बाँध दिया। अच्छा दो शब्द जल्दी लिखना, तुम्हारी बनती। तुमने गीतों के बारे में पूछा है जो मेरी सास गाती है? पूरा गीत उसने कभी गाया नहीं। जब कभी एक टप्पा गाती है तो घंटा भर वही गाती रहती है। आज भी उसने पुराने चूल्हे को तोड़कर नया बनाना शुरू किया है। रसोई का दरवाज़ा अंदर से बंद है। उसकी आवाज़ आ रही है। आरे चंदा हाथ सेक ले, बिरहा की आग हमने आँगन में जलाई है। और मैं तुम्हें पत्र लिखने बैठ गई हूँ। मैं बाहर आँगन में बैठी हुई हूँ। उसने कोई और टप्पा शुरू किया तो मैं तुम्हें लिखूँगी।
दिन ढल चला है, वही टप्पा सारे दिन गाती रही है। आज उसकी आवाज़ भी रुंधी हुई थी। कितनी देर तो उसकी आवाज़ निकली ही नहीं, रुक रुक कर आवाज़ आई है। गाना क्या गा रही थी? अगर नौकरी पर चले हो तो हमें जेब में डाल लो। जहाँ रात पड़े हमें निकाल कर कलेजे से लगा लेना। हाँ मुझे उसका एक गीत याद आया। वो उसने आज तो नहीं गाया, पर पहले गाया करती थी। आपने न सुख का संदेशा भेजा, न आपने चिट्ठी भेजी है। किसके हाथ में सुख का संदेशा भेजूं, किसके हाथ में चिट्ठी भेजूं? लिखने के लिए कागज़ नहीं है, कलम के लिए काही नहीं है। दिल का टुकड़ा मैं कागज़ बनाती हूँ और उंगलियों को काट कर काही। आँखों का काजल स्याही बनाती हूँ और आंसुओं का पानी डालती हूँ। परछाइयाँ ढलने पर चिट्ठी लिखने बैठी हूँ, मेरी आँखों से आँसू बरस रहे हैं। रसोई का दरवाज़ा अभी भी बंद है। बंद दरवाजे से भी जैसे गुजर कर मेरे मन में उसके मन का ये गाना समा गया है। इन गीतों में भला कौन सा गीत है जो उसके मन का नहीं और मेरे मन का नहीं? तुम्हारी बनती। एक बात मैं तुम्हें लिखना भूल गई थी। मेरी सास को कई दिनों से थोड़ा थोड़ा बुखार हो जाता है। लाख मिन्नतें करो, वो एक पल के लिए भी आराम नहीं करती। भाभी, इस तरह तो डाकिया सचमुच ही एक दिन ईश्वर की चिट्ठी ले आएगा। तुम खुद ही अपनी जान की दुश्मन बनी बैठी हो। एक दिन मैंने उससे कहा, पता है क्या कहने लगी? तुम्हारा मुँह मीठा करूँ अगर सचमुच ही कोई डाकिया उसकी चिट्ठी ले आए। सच कहती हूँ, उसका दुख देखकर तो मेरे मन का दुख भी मामूली बन जाता है। ये इतने वर्ष और बीत गए। मैंने जानबूझकर ही तुम्हें कोई पत्र नहीं लिखा। वैसे तुम्हारे नए शहर का पता मैंने ढूंढ लिया था। पता है, जब कभी मैं तुम्हें पत्र लिखने की सोचती थी तो मुझे लगता है कि अगर मैंने तुम्हें पत्र लिखा तो पता नहीं कौन सी यादें मुझे चारों ओर से फिर घेर लेंगी। तब तो मैं कई दिन होश न संभाल सकूँगी। मेरे हाथों से चीज़ें गिरने लगेंगी और तरकारियाँ जलने लगेंगी। अब तो सारा घर मुझे ही संभालना पड़ता है। इतने वर्ष मेरी सास रस्सी की तरह बल खाती रही। चारपाई पर लेटी हुई जैसे उसी में खो जाती थी। उसका रंग कपास जैसा सफ़ेद हो गया था। तुम्हें याद है या नहीं? एक बार मैंने तुम्हें लिखा था कि मेरी सास मिट्टी का चूल्हा क्या बनाती है, मानो कोई बुत तराशती हो। आए दिन पुराना चूल्हा तोड़कर नया चूल्हा बनाने का उसका खप्त उसकी बीमारी में भी नहीं गया था। मैं उसे ज़्यादा रोकती नहीं थी। जिस दिन वो मिट्टी गूंदती थी, उस दिन उसमें पता नहीं कहाँ से जान आ जाती थी। लगभग पंद्रह दिन की बात है, उसे खून की उल्टी आई।
तब न तो हमें उसके जीने की आशा थी, न स्वयं उसे ही। दिन के समय जब मेरा देवर हकीम को बुलाने गया, मेरे ससुर का स्वर्गवास हो चुका है। तो मेरी सास ने मुझे अपने पास बुलाया और बोली, मेरा कहना मानोगी? बताओ भाभी, जो कुछ भी हो। मेरा मन छलक रहा था। मैं उसकी चारपाई से सिर टेक कर रोने लग गई थी। पगली कहीं कि रोती क्यों हो? मैं तो एक एक मिनट करके राह देख रही हूँ कि कब ये प्राणों का पिंजरा टूटे और कब मेरी रूह आज़ाद हो जाए। बताओ भाभी, क्या कहती हो? तुम मुझे मिट्टी गूंद दोगी? पागल हो गई हो क्या? साँसें तुम्हारी खत्म हो रही हैं। मुझे पता है, तभी तो कह रही हूँ। आखिरी बार, बस एक बार, वरना अभी वो सड़ियल हकीम आ जाएगा। भाभी, तुमने दुनिया के सारे मोह तोड़ डाले। दुनिया से तुम्हारा मोह वैसे कभी हुआ ही नहीं। ना तुम्हें रुपये से प्यार, ना तुम्हें अपनी जान की परवाह। फिर तुम्हें इस चूल्हे से ऐसा क्या मोह है? चूल्हे के नीचे मैंने कुछ दबाया हुआ है। मौत के बिस्तर पर पड़ी मेरी सास हँसी और कहने लगी, तुम ये न समझना कि मैंने मोहरों की हांडी दबाई हुई है। भाभी, तुम्हारा दिल मुझसे छिपा नहीं है। जिस घर से तुम्हारा मन भर गया, उस घर में तुम मोहरे क्यों छुपाओगी? और मुझे भी मोहरों से कोई मोह नहीं है, ये मुझे पता है। तभी तो मैं तुम्हारे जो मन में है निसंकोच कह दो भाभी, मैं तुम्हारी पुत्रवधु हूँ, बेटी भी हूँ और तुम्हारी सहेली भी तो हूँ। भाभी आँखों से रोई, मगर होठों से कहने लगी कभी कभी मैं तुम्हें कहा करती थी ना कि आओ तुम्हें दाने भून दूँ, मैं बहुत बड़ी भटियारन हूँ। हाँ भाभी, मुझे याद है, पर मुझे ख्याल था कि तुम यूँ ही मज़ाक करती थी। तुम भला भटियारन कैसे हुई? नहीं बनती, मैं सचमुच भटियारन हूँ, किसी भट्टी वाले की भटियारन। तुम अभी वो चूल्हा उखाड़ो और नीचे की ईंटें भी उखाड़ देना, कच्ची मिट्टी से ही लिपी हुई है। नीचे क्या है? छलनी, मेरे भटियारे की निशानी, और साथ में एक अंगूठी भी, वो भी उसी की निशानी है। और भाभी ने अपनी उखड़ रही सांसों में मुझे बताया कि उन्हें अपने गाँव के एक लड़के से प्यार था। मोती नाम था उसका। माता पिता को नकली ही मोती पसंद आया। उन्होंने बेटी को कौड़ियों के मोल बेच दिया। विवाह को कुछ ही महीने हुए थे कि उदास मोती ने भटियारा बनकर उसके ससुराल के गाँव में भट्टी शुरू कर दी। जब मेरी सास, Rupo नाम था उसका, दाने भुनाने गई तो मोती को भटियारा बना देखकर जैसे उसकी भट्टी में खुद ही भुनने लग गई। मोती ने जो कदम उठाया था, उससे भला उसका क्या बनता संवरता, और Rupo का भी क्या संवरता। एक दिन Rupo उसके पांव में गिरकर बहुत रोई। तुम्हें मेरी कसम है जो तुम अपनी ये हालत बनाओ, भुने हुए बीज अब उगेंगे नहीं।
उसी दिन Rupo ने उसकी भट्टी तोड़ डाली। कढ़ाई उससे उठाई नहीं गई तो वो छलनी ही उठा लाई और उसे हुक्म दे आई कि अपने गाँव वापस लौट जाए। मोती ना उसकी कसम लौटा सका, ना उसका हुक्म टाल सका। अपनी अंगूठी एक निशानी उसने Rupo को दी और दूसरे दिन पता नहीं कहाँ चला गया। मोती भटियारा क्या बना, Rupo को सारी उम्र के लिए भटियारन बना गया। इसने उसकी छलनी और अंगूठी अपने पास रख ली। अंगूठी पर मोती का नाम लिखा हुआ था। कहाँ छिपाती? चूल्हा तोड़कर उसने दोनों चीज़ें मिट्टी के नीचे दबा दी और ऊपर एक नया चूल्हा बना दिया। दिन भर चूल्हे के पास बैठकर वो रोटियाँ क्या पकाती, जैसे मन के विचारों को बेलती और सेकती रहती। कभी कभी उसका दिल बहुत उदास हो जाता, वो चूल्हा तोड़ देती, उसकी निशानियों को गले लगाती, रोती और गाती। फिर उसी तरह दोनों निशानियों को धरती के हवाले कर देती और उस पर नया चूल्हा बनाकर उनकी रखवाली के लिए बैठी रहती। भाभी की एक कहानी खत्म हुई, तभी उसकी सांस खत्म हो गई। उसे खून की एक और उल्टी आई और प्राणों का पिंजरा टूट गया, पंछी उड़ गया। जितने वर्ष भाभी प्राणों के पिंजड़े में बंद थी, मोती की अंगूठी कभी अपनी उंगली में नहीं पहनी। जब उसकी रूह आज़ाद हो गई, तब मैंने चूल्हे को उखाड़ा और अंगूठी निकालकर उसकी उंगली में डाल दी। मैंने ही उसे नहलाना था, मैंने ही उस पर कफन डालना था, इसलिए मुझे डर नहीं था कि कोई उसके हाथ में पड़ी हुई अंगूठी पर मोती का नाम पढ़ लेगा। और जब तक दूसरे दिन लोग उसका फूल चुनते, उस अंगूठी पर से उसके मोती का नाम तो मिट ही जाना था। छलनी मैंने वैसे ही अभी चूल्हे के नीचे रहने दी। अगले महीने मेरी माँ हरिद्वार जा रही है और मैंने अपने पति को मना लिया है कि मैं चार दिन को माँ के साथ जाऊँगी। वहीं भाभी के फूलों को बहा दूँगी। आगे तुम समझ ही गई होगी किस प्रकार ट्रंक में छलनी रखकर ले जाऊँगी और उसके फूल छलनी में डालकर लहरों में बहा दूँगी। ओ मेरी सहेली, मेरी अपनी सहेली, आज तुम्हें ना लिखूं तो और किसको लिखूं? मैंने भी अपनी यादों को आज ढूंढ ढूंढ कर देखा है। एक सुर्ख रुमाल उनके नीचे संभाल कर रखा हुआ है। चाहे कोई बंती हो, चाहे कोई Rupo हो या चाहे कोई और, किसने अपनी मन की तहों में कोई रुमाल या कोई अंगूठी दबाई हुई नहीं होती? हम अभागे ने जो किसी से प्यार करती हैं, जन्म से भटियारे ही तो हो जाती है। दिल की भट्टी पर अपने सांसों को दानों की तरह भूनती है और यादों की छलनी में से वर्षों रेत छानती है। तुम्हारी बंती एक भटियारन।
Kalindi Badola heart to art में मैंने आज ऑडियो स्टोरी के रूप में आपको सुनाई AmritaPritam जी की लिखी कहानी, EkRumaalEkAngoothiEkChalni. और इस कहानी की जो बंती और Rupo है, बहू और सास की जोड़ी, उन दोनों के साथ एक ही तरीके का अन्याय होता है। लेकिन कितनी बंती और कितनी Rupo है इस दुनिया में जिनके साथ यह अन्याय होता है। तो बंती का प्यार छूटा राजू और Rupo का प्यार छूटा मोती, लेकिन किसी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है तो सिर्फ बंती और Rupo को। और इसीलिए शायद एक अदद रुमाल बंती का, लाल रुमाल, और Rupo की वो छलनी और मोती के नाम वाली अंगूठी, बस कैसे उनको अपने दिल से लगाए बैठे रहते हैं और मिट्टी के नीचे कहीं अपनी यादों को दबाए बैठे हैं। आपको ये कहानी कैसी लगी ये ज़रूर मुझे बताइए। और youtube पर Kalindi Badola मेरा चैनल है, आप प्लीज़ उसको like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, उसमें बेल आइकॉन प्रेस कीजिए और साथ ही साथ अपने कमेंट्स छोड़िए और आगे मेरे लिंक्स को शेयर करिए। भाई इसी तरीके से अगर मेरे साथ बने रहेंगे तभी तो ये कहानी दूर तलक जाएगी।